दोस्तों, जैसा कि bpsc tre 3.0 का जो omr sheet जारी हुआ है उसको लेकर के जो गड़बड़ी का मामला है उसको आप सभी ने देख ही लिया होगा, आप सभी को पता ही होगा। एक वीडियो के माध्यम से मैंने आप सभी को अपडेट भी किया था सारी चीज़ें कि किस तरह से जो है omr sheet पर गड़बड़ी हुई है और सब कुछ मैंने डिटेल आप सभी को प्रूफ के साथ दिखाया था। तो दोस्तों, इसको लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट भी आए कि मैम इसको जिन जिन पर जो है इस तरह का हुआ है, और बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट भी हैं कि मैम मेरे पर भी इस तरह की चीज़ें हैं, आ, मेरे omr पर भी हैं, तो हम जो है किस तरह से शिकायत करें, किस तरह से आ, हम जो जो आपत्ति की आपकी डेट दी गई है उसके अंदर जो है आपको आपत्ति करना है, तो किस तरह से करना है इसको लेकर के हम लोग डिटेल में जानने वाले हैं, क्योंकि उनकी ऑफिशियल जो नोटिस जारी हुई है उसमें ही मेंशन किया गया है कि आप जो है अपनी शिकायत अगर omr में गड़बड़ी है तो आप कर सकते हैं। तो उसको लेकर के हम पूरा डिटेल में जानेंगे। साथ ही दोस्तों, आंसर की रिजल्ट में अब आपको देरी देखने को मिलेगी। omr को जो है फिर से रीचेक होने की चीज़ें चल रही हैं कि उसको फिर से चेक किया जाएगा, क्योंकि जिनका जिनमें इस तरह की गड़बड़ियां हैं उनका भी जो है omr check होगा और जिनमें नहीं है उनका भी, यानी सभी का omr फिर से चेक किया जाएगा, बीपीएससी की तरफ से ये बोला गया है। साथ ही दोस्तों, इसको लेकर के cut off में जो है बहुत बड़ा जो है परिवर्तन देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं जो इनकी तरफ से नोटिस जारी की गई थी इसमें मेंशन किया गया है आपके omr को लेकर के। यहाँ पे देख पा रहे होंगे omr sheet download omr sheet में किसी भी प्रकार की, दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे डाउनलोड omr sheet में किसी भी प्रकार की त्रुटि रहने पर दिनांक 27 अगस्त 2024 तक एग्जाम कंट्रोलर, यहाँ पे देख सकते हैं राइट डैश जो है bpsc at the rate government dot in, ये जो इनकी वेबसाइट दी गई है पर आपत्ति कर सकते हैं दिनांक 27 जो है 27 अगस्त तक के उपरांत किसी आपत्ति पर विचार नहीं किया जाएगा। साथ ही दिनांक 22/8/2024 तक <coughs> डाउनलोड नहीं करने की स्थिति में आयोग की वेबसाइट पर omr sheet उपलब्ध नहीं रहेगा। आपका जो omr sheet है दोस्तों सिर्फ 22 तक ही दिखेगा, यानी 22 अगस्त तक। इसके बाद जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से इसको हटा दिया जाएगा, आप नहीं देख सकते, नहीं डाउनलोड कर पाएंगे। इस वजह से 22 से पहले आप लोग अपनी omr को डाउनलोड कर लिया जाए करना ज़रूरी होगा, क्योंकि आंसर की जो डेट दी गई है वो 18 अगस्त की दी गई है। मान लीजिए इनकेस जो omr में गड़बड़ी का मामला चल रहा है, अगर नहीं जारी किया जाता है 18 अगस्त को आपके आंसर की, मान लीजिए उससे थोड़ा लेट होता है, ये होता है कि जो बीपीएससी की तरफ से उसे चेक करने की बात फिर से हुई है कि हम फिर से चेक करेंगे और उस पर फिर से टाइम दिया जाएगा, तो अगर फिर से वो चेक होता है तो उसमें अगर फिर से टाइम लगता है या फिर रिवाइज्ड omr आपका जारी होता है तो उसके बाद दोस्तों उसमें टाइम लगेगा, तो आंसर की आपकी अट्ठारह को नहीं, उससे लेट हो सकती है, बट अभी टाइम अट्ठारह अगस्त का ही दिया गया है। तो उससे जब लेट होगा दोस्तों तो ये आपका जो टाइम है आ, उस पर होगा या नहीं होगा, ये सारी चीज़ें हैं, बट ये 22 के बाद आप omr को डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, इसलिए पहले से आप लोग अपने पास रखिए ताकि आंसर की आए तो आप अपने omr से उसे चेक कर पाएँ।
तो ये थी दोस्तों, बाकी आप जो इनकी तरफ से बताया गया है कि डाउनलोड omr sheet में किसी भी प्रकार की त्रुटि आप में है ओएमआर में, क्योंकि इसको लेकर के काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आए, तो आप जो है exam controller bpsc at the rate government dot in पर जो है यहाँ पे आपत्ति कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों जो न्यूज़ निकल के आ रही है आप देख सकते हैं, इसके बारे में भी पूरा डिटेल जो चीज़ें चल रही थी कि ओएमआर गड़बड़ी को लेकर के कि आ, बहुत से अभ्यर्थियों के जो आ, उन्होंने अपने क्वेश्चन को ब्लैंक कर रखा है, उस क्वेश्चन को जो है किसी बबल को फिल ही नहीं किया है, बट रिस्पांस शीट में अगर आप देखेंगे तो उसमें जो है फिल दिखाया गया है कि फर्स्ट का जो है इन्होंने थर्ड सही किया है, सी सही किया है, इस तरह से। तो उसी को लेकर के जो है बीपीएससी तक ये चीज़ें पहुंची हैं। बीपीएससी टीआरई 3 परीक्षा से जुड़ी बड़ी खबर, ओएमआर जारी होने के बाद अभ्यर्थी असमंजस में है। कई अभ्यर्थियों की मिल रही शिकायत, बिना गोला रंगे हुए भी नीचे ऑप्शन में ओके शो कर रहा है, वहीं कई रंगे होने के बाद भी उसे नीचे नहीं किया गया। एड आयोग को पूरे मामले की जानकारी मिल चुकी है। आपत्ति आते ही आयोग फिर से करेगा क्रॉस चेक। आपत्ति दर्ज कराने वाले और नहीं दर्ज कराने वाले का भी ओएमआर फिर से होगा चेक, यानी सभी का ओएमआर फिर से चेक किया जाएगा। कई सिग्नेचर और रोल नंबर छोड़े जाने को लेकर के है टेंशन, वैसे अभ्यर्थियों को भी दिया जाएगा मौका, वैसे अभ्यर्थियों का रिजल्ट नहीं होगा बाधित। इसको लेकर के अभ्यर्थियों के मन में बहुत जो है टेंशन बना हुआ था कि किसी के रोल नंबर में मिस्टेक हुआ है तो कहीं बब्बल को फिल करने में हुआ तो कहीं जो है ओएमआर पे कुछ निशान पड़ गया, इस तरह की चीज़ें, तो आपका उससे रिजल्ट बाधित नहीं होगा, इनकी तरफ से बोला गया है। साथ ही दोस्तों मेरिट में नहीं होगी कोई गड़बड़ी, आयोग ओएमआर पूरी तरह से क्रॉस चेक के बाद ही आंसर की होगी जारी। आयोग का साफ कहना है कि रिजल्ट में देरी हो लेकिन रिजल्ट में नहीं हो कोई गड़बड़ी, आपका रिजल्ट लेट भले आए लेकिन उसमें किसी गड़बड़ी का मामला ना हो, इस तरह की बात की गई है। तो दोस्तों आप जो है omr sheet answer की की बात कर लें तो जो मैंने डेट बता डेट बताई है वो है 18 अगस्त की। अगर जो है फिर से ये सारी चीज़ें ओएमआर की फिर से की जाती हैं तो ये डेट आपकी बढ़ सकती है। रिजल्ट की बात करें दोस्तों, जैसा कि साफ तौर पे यहाँ पे मेंशन किया गया है कि 27 अगस्त तक जो है आप आपत्ति कर सकते हैं, तो 27 अगस्त के बाद ही आपका रिजल्ट दिखेगा। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लिया जाएगा, बट 27 अगस्त के बाद ही सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। बाकी दोस्तों टी आर ई 4 से रिलेटेड काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट थे कि मैम टी आर ई 4.0 कब तक चांस है। तो दोस्तों जो इससे पहले न्यूज़ निकल के आ रही थी तो वो तो यही थी कि अगस्त के लास्ट या अगस्त बाद यानी सितंबर में आपको टी आर ई 4.0 देखने को मिलेगा। बट जिस तरह से टी आर ई 3.0 में देरी दिख रही है आपके ओ एम आर को लेकर के, आपके आंसर की रिजल्ट को लेकर के, तो आपका रिजल्ट ही आने में मान लीजिए सितंबर तक, आप फर्स्ट वीक तक मान लीजिए, तो सितंबर लास्ट अक्टूबर तक कहीं आपका टी आर ई 4 देखने को मिलेगा। तो आप अगर तैयारी करना चाहते हैं तो तैयारी करते रहिए। अगर आपका टी आर ई 3 में लग रहा है कि हाँ मेरे कम नंबर हैं, चांस कम है, नहीं हो पाएगा, तो आप अगले की तैयारी करिए, वेट मत करिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आएगा तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा। और 1.6 लाख जो है, सॉरी 1.6 ज़ीरो जो है लाख वैकेंसी की बात की गई है कि टी आर ई फोर में आपकी आएगी और सभी वर्ग में आएगी, चाहे पीआरटी हो, सिक्स टू एट हो, नाइन टू टेंथ हो, इलेवन टू ट्वेल्थ हो। दूसरी बात दोस्तों, जो ओएमआर को लेकर के इन्होंने बीपीएससी की तरफ से जो नोटिस जारी की गई है उसमें बोला गया है कि हम देरी भरे करेंगे बट गड़बड़ी के मामला कोई नहीं आएगा। दोस्तों ये किस तरह से चेकिंग हुई है कि आपका एग्ज़ाम जो है 19 से 22 जुलाई तक जो है कंप्लीट हो गया है, इसके बाद आपने इतना टाइम भी लिया है, बीस से पच्चीस दिन का आपने टाइम लिया, उसके बाद आप ओएमआर जारी करते हैं। इसमें भी इतना टाइम लेने का क्या मतलब था कि आप इतना टाइम लेकर भी ओएमआर में इस तरह की चीज़ें गड़बड़ियाँ दिख रही हैं, तो कहाँ तक ये चीज़ें किस तरह से हो रही हैं, आपके द्वारा ये भी कंफर्म करना चाहिए क्यों इतना लेट हो रहा है। अगर T R E one point zero two point zero में देखें तो सब कुछ जो है पंद्रह दिन के अंदर ही आपको दिख गया है, चाहे आंसर की तो आपका उसी दिन एग्ज़ाम देने के बाद ही तुरंत आपका आंसर की जारी कर दिया जाता था, बट इस बार इतना लेट क्यों सारे काम हो रहे हैं, तो इसमें भी जल्दीबाजी दिखाई जाए और बच्चों को जो है वेट है रिजल्ट का, क्योंकि हर अभ्यर्थी जो है एग्ज़ाम के बाद रिजल्ट का ही वेट करता है, ताकि जो है वो चीज़ें कंफर्म हो जाएं कि हाँ वो उसमें है या नहीं है, सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो फिर वो आगे की जो तैयारी है उसको कंटिन्यू रखेगा। बट यहाँ पे हर अभ्यर्थी को कन्फ्यूज़न है कि हम पढ़ें कि क्या करें क्या नहीं करें, हर कोई यही चल रहा है कि रिजल्ट आ जाए, आंसर किया जाए, तो ये सारी चीज़ें तो जल्द से जल्द इस सा, सारी चीज़ों का सॉल्यूशन करना चाहिए। और जो भी ओएमआर से रिलेटेड है इसको जो है चेक करने के बाद आप आंसर की बीपीएससी की तरफ से जारी की जाए और रिजल्ट भी जो है जल्द जारी किया जाए, ताकि सभी जो है अपनी जो चीज़ें हैं, जो करना है नहीं करना है उसको लेकर के कंफर्म हो जाए। तो ये थी दोस्तों इससे रिलेटेड पूरी जानकारी। बस मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.